नमस्कार दोस्तों, आपने दुलहन तो सस्ती भी देखे होगी, सभी लड़कियां दुलहन एक न एक दिन तो बनती हैं, दुलहन बनते समय आपने देखा होगा 16 तरह के सिंगार होते हैं, उन 16 तरह के सिंगारों के क्या मानने हैं जाने इस वीडियो के द्वरण, आपने लड़कियों को दुलहन बनते हुए तो देखाएगे, दुलहन बनते हुए आपने उने सोड़ा सिंगार करते हुए भी देखा होगा, ये रस्मे जब एक लड़की किसी परिवार में शादी करकर चाती है, तो वह कही रस्मों से बनती हैं, उस रस्म के भी कही मानने हो तातों सबसे ज़्यादा शौक होता ही है आपको क्या पता कि महंदी आपके किस-किस गुणों से आपको परदान करती है जो महन्दी होती है वे आपको ठंड़क परदान करती है, शांती भी देती है, ठंड़क परदान के साथ सिर्दर्द, उखार और आपके पती पतनी के जीवन में बहुत सारी सुख और सांती भी दे कराता है मेहणदी के ऐसी बहुत सारे इकुम है जो आपको वायरल और फंगर से भी बचाता है देखिए मेहणदी के कितने पाइड़े हैं नमबर दो हल्दी हल्दी तो अप जानते ही है ऐंटी वायरियोटिक और स्धीरी की कहा जाता है कहते हैं दुल्हन को हल्दी इसलिए लगाया चलता है ताकि उस पर प्राकर्तिक निखारा सकी वो सुंदर निखर सकी जिससे आपको प्राकर्तिक सुंदरे भी मिलता है प्राकरतिक ने हमें एक हल्दी सुंद्रिय निखाने के लिए ही दुदी है जिससे इतुर्भन को सुंदर और सुंद्रिय प्रदान करता है पर 3. चूडिया चूडिया जब हम कलाही में पहनते हैं तो सजावट के लिए ही नहीं यह एक एकपेशर पॉइंट होता है जिसे चूडियों के तवाफ से आपके सरीय की सारी बिमारिया भी दूर हो जाती है कहते हैं चूडियों पहनने से हमारे हातों में एक घश्न बल होता है जिसे रक्त का संचारन भी बढ़ता है और आपके कलाईयां भी सुन्दा लगती है नमबर चार्थ मांग में सिंदूर भना आपने हिंदू धर में जो देखाई है जो इस तरियां साधी शुदा होती है वह अपनी मांग सिंदूर से सचाती है सिंदूर लगाने से सिंदूर के अंदर हल्दी, चोना, पारा और धातो नामकुस चार पधारत होते हैं जो आपके मात्य पर ठंड़ा परधान करते हैं आपके योन शक्ति भी बढ़ती हैं कहते हैं इसलिए कुवारी लड़कियों को और बिना शादी शुदा लड़कियों को सिंदूर लगाने के लिए बना किया जाता है नमबर पाँच, बिच्वे पेनना, आपने हिंदू धरम में तो देखा ही होगा जो इस तरियां सालिस उड़ा होती हैं भै पेर की दूसरी उड़ी में बिच्वे डाती हैं बिच्वे पहनने से उनकी पेरों में ही कनस होती है इसलिए कहा जाता है हिंदू धरम में बिच्वे पहनने चाहिए नमबर छे अगनी आप तो सभी जानते हैं कि अगनी को पवित्र माना जाता है और अगनी में डलने वाले पवित्र समान जैसे घी, चावल ये चीजें अगनी में डाली जाते हैं और बरवदू जिस अगनी के सामख्ष होकर साथ फेरे लेते हैं उससे भी उनका रिस्ता और परवदू को सबसे ज़्यादा होता है और उस साधी में शामील होने वाले सभी लोगों को भी फायदा होता है तो ये थे वहे कारण जिसके कारण इस्तरियां 16 सिंगार करती हैं इन सिंगारों का परंपराव की क्या विशेस्ता हैं इस वीडियो से आपको पता ही चल गई हो मेरी वीडियो को लाइक, शेर और सब्सक्राइब करना ना पूलिए